हेलो एवरीबर एक बहुत दी लेटेस्ट अबडेट आ रहा है आपके काउंसलिंग को लेकर बच्चो जो आपकी काउंसलिंग जो शेडियूल्ड थी छे तारिक साथ से शुरू हो नहीं थी उसको पोस्पोंड कर दिया गया है और किसी भी न्यू डेट के बार में आपके डि टीए ने और मिनिस्टर एजुकेशन ने फाइल की थी उसी प्रकार का सेम एफिडेविट 2015 में भी फाइल किया गया था और उसमें सुप्रेम कोट ने क्या डिशन लिया था उसके बार में हम बात करेंगे जी पहले यह देख लेते हैं कि क्या कोई न्यू डेट के बारे में करेंगे अब सरकार गवर्मेंट अपने एंडे से जो है इसको भी स्टे लगवार यह के उपर होल्ड कर रही है जी दी ओल इंडिया कोटा सीट कांसलिंग वास इनीशली सेडियूल तो स्टार्ट उन 6 जुलाय आप से शुरू नहीं था करंटली नो न्यू डेट हाज बिन कांसलिंग सेशन कोई भी नया डेट यह नया इंफर्मेशन बुलेटिंग रिलीज नहीं हुआ है तो पहले पीड़लुड के लिए अपका नोटीस आएगा उसके बाद ही चीज़े आगी बचती ऐसा कुछ भी आपको डेवलाप्मेंट देखने को नहीं मिल रहा है और अब लिए को यह बोला गया था कि पेपर का जो है एक्जाम को कैंसल किया जाए और पेपर को री कंडग करवाया जाए बट यहां पे कल हमारे पास क्या हुआ जी सुप्रेम कोट के अंदर दोनों एफिडेविट कल फाइल हो गई मिनिस्ट्र एजुकेशन से भी और आपकी यह बात कल सेंटर ने बोला है कि मतलब गवर्मेंट की तरफ से बात बोला गया है कि पेपर कैंसल लार्ज स्केल पर जो आपका पेपर लिक नहीं हुआ है जी अब यह पंट 2015 भी क्या हुआ था सिर्फ चीटर वेर्स उनली 44 और CBAC ने क्या बोला था उसमें CBAC कंडक्टिंग बोडी थी उन्होंने यह बोला था कि we can't cancel only for 44 बच्चों के लिए हम पूरा examination cancel नहीं करेंगे उस समय सुप्रेम कोर्ट ने क्या judgment पास की थी सुप्रेम कोर्ट ने बोला था examination stand bitted even if one student is being benefited illegally उन्होंने क्या होता कि एक भी बच्चा अगर benefit उसको मिला है एक भी बच्चा illegally अगर उसको benefit मिला है तो वो सारे लोके लिए रूल apply होता है जी तेक है अब यहां पर जो हमारा NTA जो है वो SSC का कोई यहां पर हवाला दे रहा है कि आपने SSC में एक ऐसा judgment पास किया था उसके basis पर इस judgment को भी cancel कीजिए मतलब जो petition उसको cancel करके paper को cancel ना किया जाए और बच्चों का counselling करवा के admission दिलवाया जाए जी लेकिन यहां पर जो बच्चे सफर करेंगे वो बच्चे सफर करेंगे जिनका number 630 है 640 है 620 है जिनको medical college मिल सकता था अब उनको नहीं मिल सकता है देखो अब यह पूरा का पूरा डिशन सुप्रिम कोड के हाथ में ओगे जो कि 8 जुलाई को फैसला होने वाला जी अब 8 जुलाई को या तो सीब आपके बस inquiry दे दिया जाए तो कि inquiry के लिए पास कर देजा order को या तो दूसरी बात आपकी यह हो सकती है कि counseling के ओपर officially stay लगा दिया जाए यह दो चीज़ आपको हो सकता है या तो stay लग जाए counseling के ओपर या तो एक new date दे दिया जाएगा यह दो चीज़ आपको देखने को मिलेगा जी देखो अगर paper reconduction में जाता है या नहीं जाता है तो तुम्हारी preparation चालू रहनी चाहिए हलका-फलका पढ़त सकते हो और बड़ी बात हमारी सारी recording जो है वह इसी YouTube चैनल पर uploaded है आप जाके उन सभी को भी देख सकते हैं ठीक है और बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हमेंसे डर लग रहा है दरने की बात निए देखो यहां पर क्या होता ना कि decision जब लिया जाएगा तो वह सारे पर जाएगा जी ठीक है तो मैं कुछ भी हाव वाई बात ही नहीं कहता हूँ बहुत सारे लोग जो है ना वो बोलता है कि आगे News वाले सर आगे तुम कभी क्लास में भी आया करो है है ना कहतें पढ़ाने आता है नहीं न्यूज देने आता है कि तुम पढ़ने आते कि दर करें और अगर आपने आठ से पहले अगर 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 आपको 620-30 मिल जाएगा तो आपको आपके सारे पैसे रिफंड कर दे जाएंगे ठीक है आगे दूसरी बात हमारी नीट 25 के लिए तो जिफ ड्रॉपर बैस चालू हो चुकिए बच्चो और अनेकाडमी प्लस आपको 5999 में मिल जाएगा कोड क्या उसकरना आपको बायोलाजी लाइब सबसे जाधा आपका कोड आपको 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 आपका आफर अवेल कर जाता है आपके इस कोड को यूज करके आप अनेका यूज कुआ़ मेंका प्लस को आपको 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 आपका